नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं टू डी एनिमेशन और टू डी एनिमेशन में आपको बता रहे थे Animate सीसी के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इसके जो पार्ट बचे हुए हैं, जैसे हेड का और जो पैर का बचे हुए हैं उसको कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिंदी Kahaniyan. तो इस पे मैं एक कहानी बना के लगाता हूँ जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने पहले मेहनत का फल आप देख सकते हैं। अगर इस चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पर भी क्लिक करके जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे इसके बॉडी को कैसे क्रिएट करते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इसके जो हेड को कैसे क्रिएट करते हैं। तो हम सबसे पहले हेड को देखते हैं कैसे क्रिएट करते हैं। तो हम थोड़ा सा जूम कर लिए, उसके बाद हम यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे और पेन Tool लेते हैं। यहाँ पे देखिए पी प्रेस किए तो पेन Tool सेलेक्ट हो गया। अब मैं इसको क्रिएट करूँगा हेड को, इस टाइप से मैंने क्रिएट किए। अब इसको मैं थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ। इस टाइप से हमारा हो गया। अब मैं यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा और इस बार मैं इसके जो हेयर हैं इसको क्रिएट करूँगा। पी प्रेस करते हैं। इस टाइप से मैंने इसको क्रिएट कर दिया हूँ और इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ पे रहने देता हूँ और एक लाइन यहाँ से क्रिएट करता हूँ क्योंकि यहाँ पे कलर अलग है और यहाँ का कलर अलग है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से एक लाइन लेता हूँ और इस टाइप से यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ लाइन और इस लाइन को मैं थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ इस टाइप से और ये लाइन यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो इस टाइप से हो गया इसका जो है हेड के पार्ट को। अब मैं इसके हेयर को कलर कर देता हूँ और इसको भी कलर कर देता हूँ सेम कलर में। तो अब इसको मैं थोड़ा सा ब्लैक कलर फिल करूँगा। इस पर डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम जो है इसको बंद कर रखें हैं। इस पर हम ब्लैक कलर फिल करते हैं और इस पर आते हैं। इसको मैं थोड़ा सा इस टाइप से मैंने फिल कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, इसके जो नोज होते हैं या आई होते हैं उसको क्रिएट करेंगे। तो मैं उससे पहले क्या करता हूँ, इसको मैं सारे को सेलेक्ट करता हूँ और एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर देता हूँ और इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर और इसके अंदर जाते हैं और इसके अंदर जाने के बाद मैं इसमें जो है कलर फिल कर देता हूँ। आई ड्रॉपर लेते हैं और इसके स्किन कलर को अब हम क्या करते हैं, इसको जो है अंदर जाते हैं, इसका कलर जो है हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं।
ये कलर को इस टाइप से हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसके जो आउटलाइन है इसके आउटलाइन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से मैं क्या करता हूँ थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो है पीछे दिख रहा है। तो हम यहाँ पे ए प्रेस करते हैं और इसको थोड़ा सा इस टाइप से हमारा जो ये है क्रिएट हो गया। हम इसको क्या करते हैं, एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, इसके अंदर ही रहते हैं और यहाँ पे मैं इसके जो है आई को क्रिएट करूँगा। यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पी प्रेस करते हैं। पहले मैं आईब्रो क्रिएट कर लेता हूँ। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर प्रॉपर यहाँ पे दोनों जो है कनेक्ट नहीं होगा तो इसमें आप कलर फिल नहीं कर पाएंगे। तो मैं इसको पहले जो है क्लिक करके सही कर लेता हूँ, फिर मैं इसमें कलर फिल करता हूँ। अब इसका कलर मैं रखूँगा ब्लैक इस टाइप से, और ये आईब्रो सेम यहाँ भी हम रखेंगे। यहाँ पे क्या करते हैं, डबल क्लिक करते हैं, अल्ट कंट्रोल करके ड्रैग कर लेते हैं इस तरफ और राइट बटन क्लिक करके इसको फ्लिप कर लेंगे और इसको तो मैं थोड़ा सा दबा देता हूँ। कुछ इस टाइप से हमारा हो गया। अब इस दोनों को हम सेलेक्ट करते हैं और एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। हम इसको आई को क्रिएट करेंगे तो हम क्या करते हैं, पी प्रेस करते हैं और यहाँ से मैं कुछ इस टाइप से, और मैंने ऐसे क्रिएट कर दिए। अब क्या है दोस्तों कि यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे मोटा है, यहाँ पे पतला है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे जाते हैं और एक Tool दिया है यहाँ पे देखिए विड्थ Tool. इसके बारे में मैंने आपको बता चुका हूँ कि इसके जो लाइन को मोटा पतला करने के लिए यूज होता है। हम इसको यहाँ पे ड्रैग करते हैं और इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसको मैं पतला कर देता हूँ। इसको मैं इस टाइप से पतला कर देता हूँ और यहाँ पे मैं थोड़ा सा मोटा करूँगा और यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा मोटा कर देता हूँ। यहाँ पे मैं पतला कर देता हूँ। कुछ इस टाइप से हो गया, आप देख सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा और मोटा कर देता हूँ इस टाइप से। ये हो गया हमारा। इसमें हम कलर वाइट फिल करेंगे। तो अभी पहले क्या करते हैं, मैं इसके जो है ये ब्लैक पार्ट को हम क्रिएट करेंगे। इसके लिए न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और एक यहाँ से मैं सर्कल लूँगा।
और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा वाइट पार्ट कटा हुआ सा है, यहाँ पे वाइट है, तो मैं इसको क्या करूँगा, एक सर्कल यहाँ से लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक ड्रैग कर देता हूँ और एक मैं यहाँ पे ड्रैग करता हूँ। इस पार्ट को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ या वाइट कर देता हूँ। यहाँ से आउटलाइन भी वाइट कर देता हूँ। इसके जो आउटलाइन है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और इसको उठा के मैं यहाँ पे रख देता हूँ। तो ये हमारा जो है एक इस टाइप से क्रिएट हो गया। अब क्या करेंगे, ये सेम है तो इसको भी हम पूरा को सेलेक्ट करते हैं और ड्रैग करते हैं अल्ट कंट्रोल करके इस तरफ यहाँ पर, और इसको मैं थोड़ा सा छोटा भी कर लेता हूँ इस टाइप से। अब मैं क्या करता हूँ, इसके जो है ये फील वाइट करता हूँ इसको, तो मैं यहाँ से आई ड्रॉपर लेता हूँ और इसको वाइट कर देते हैं, इसको भी वाइट कर देते हैं। इस टाइप से हो गया हमारा। अब मैं क्या करता हूँ, इसको जो है दोनों को एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर देता हूँ, इसको भी एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर देता हूँ और मैं इसको उठा के यहाँ पे रख लेता हूँ इस टाइप से। इस टाइप से हमारा हो गया। अब इसके नोज के लिए हम क्या करेंगे, इसके जो है एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं। पी प्रेस करके इसको मैं आउटलाइन ही रखूँगा और इसके अब की बार जो है इसके मूंछ को क्रिएट करेंगे। न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पी प्रेस करते हैं और इसमें भी फिल कर लेते हैं, एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट कर लेते हैं। इस टाइप से हमारा हो गया क्रिएट। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये इसके जो हेड को हमने इस टाइप से क्रिएट कर दिया है। इसके जो लिप्स होते हैं उसको मैं आगे के वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि क्योंकि इसके हर टाइप के लिप्स अलग अलग होते हैं। हम लिप्स के बारे में भी आपको क्रिएट करके दिखाऊंगा कि कैसे कैसे हम क्रिएट करते हैं।
तो आज की वीडियो में तो दोस्तों ये था वीडियो, आप किसी भी हेड को कैसे क्रिएट करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.